नमस्कार, मैं हूँ सच्चिदानंद वशिष्ठ। सज्जनों, एक बहुत बड़ी भारी समस्या आती है श्राद्धों के अंदर। श्राद्धों में एक तो व्यक्ति श्राद्ध तो करना चाहता है, लेकिन श्राद्ध की विधि नहीं जानता, प्रक्रिया नहीं जानता। श्राद्ध में किसी ब्राह्मण को भोजन करा देना ही श्राद्ध नहीं है। किस समय कराना चाहिए ये भी एक बहुत महत्वपूर्ण बात है। अब आपको नौकरी पे जाना है, व्यापार में जाना है, दुकान में जाना है, फैक्ट्री में जाना है या राजनीति में जाना है, आपको कहीं भी जाना है तो आप एक काम वहां पर ये देखते हैं कि मैं कितना जल्दी इससे जो है निवृत्त हो जाऊं। अब श्राद्ध जो होगा उसका टाइम ही बारह बजे के बाद में आता है और उतना टाइम आप देना नहीं चाहते। सुबह सुबह आप अपने जो है कुछ भी किसी को भी बुलाया, भोजन करवा दिया, कुछ निकाला, थाली निकाली, मंदिर में दे आए, गौग्रास निकाला, गाय को दे दिया। इतना हम कर तो रहे हैं, लेकिन करने में भी हमें ये ध्यान रखना चाहिए कि पितरों का जो टाइम है, देखिए प्रातःकाल देवताओं का टाइम है और अपराह्न काल बारह बजे से तीन बजे का टाइम ये पितरेश्वरों का होता है। रात्रि काल जो है राक्षसों का होता है। तो जो हम पितरों को कुछ अर्पण करना चाहते हैं, देना चाहते हैं, और ये कहते हैं श्रद्धया यद दीयते तत्श्राद्धम भवति। श्रद्धा से जो दिया जाता है उसमें जल्दबाजी और फॉर्मेलिटी नहीं होनी चाहिए, वो उनको प्राप्त ही नहीं होता। मुख्य बात तो ये है। और जब प्राप्त नहीं होता तो आप करते क्यों हैं? तो करो तो विधि के साथ में करो, उसके समय के अनुसार करो। देखिए नौकरी ये हमेशा चलेगी, लेकिन अगर आपको छुट्टी भी लेकर के करना पड़े तो भी आप बारह बजे से दो बजे के बीच में श्राद्ध कीजिए, ब्राह्मण भोजन कीजिए, जो भी आपको करना है उस समय पर आप कीजिए। और व्यापार है तो अगर व्यापार के अंदर और कोई जा सकता है तो उसको भेजिए, लेकिन आप श्राद्ध अपने समय पर कीजिएगा। और वही पितरों को प्राप्त होता है, उसी से पितृ प्रसन्न होते हैं, और वही फिर हमको पुत्र, धन और अन्न ये हमें प्रदान करते हैं, आशीर्वाद प्रदान करते हैं। तो ये हमें विशेष करके ध्यान रखना चाहिए। और श्राद्धों के अंदर कई बातें होती हैं, बहुत सी बातें, जिस समय जिस चीज़ का सीजन होता है तो उसमें आजकल जो है व्हाट्सएप का साधन है, हर कोई कुछ भी ऊटपटांग बातें जो हैं उसके अंदर लिख देते हैं।
लेकिन जो चीज अनंत काल से है, परंपरा से चली आ रही है, तो उसमें कहीं ना कहीं कोई ना कोई तो विज्ञान होगा, कोई ना कोई तो शास्त्रीय प्रमाण होगा। तो उन सब बातों को जान करके अपने समय के ऊपर आप श्राद्ध कीजिएगा और जिस किसी को भी बुला करके नहीं जिमाना चाहिए। और एक बात एक बात और बता देता हूं, जैसे हमारी एक परिपाटी है, पुरुष का श्राद्ध है तो पुरुष को भोजन करवाया, स्त्री का श्राद्ध है तो स्त्री को भोजन करवाया, बालक का श्राद्ध है तो बालक को भोजन करवाया, ऐसा नहीं होना चाहिए। इसके अंदर ब्राह्मण भोजन का ही विधान है, चाहे आप उसके अंदर एक को भोजन करा रहे हैं, पचास को भोजन करा रहे हैं, आप जो भी कर रहे हैं, लेकिन उसमें ब्राह्मण भोजन का विधान है, स्त्री के भोजन का विधान कहीं भी नहीं है। तो अपनी सावधानी पूर्वक श्राद्ध आप करें और उसका फल आप प्राप्त करें। ये आपको जानकारियां दी। बाकी जानकारियों के लिए नंबरों पर संपर्क करके, कार्यालय से अपॉइंटमेंट लेकर के, कार्यालय की सेवाएं अर्पण करके और जो भी आपको जानना है ज्योतिष से संबंधित, वास्तु से संबंधित। लेकिन एक बात का ध्यान रहे, आपके जन्म की तारीख, महीना, सन, समय और जन्म स्थान, ये पांच चीज वहां पर होना बहुत आवश्यक है, तभी आपको जानकारियां सही ढंग से मिल पाएंगी, अन्यथा नहीं मिल पाएंगी। नमस्कार।
हमारे यहाँ वैदिक ब्राह्मणों के द्वारा सभी प्रकार के पूजा-पाठ, कर्मकांड, संगीत में विवाह, गृह क्लेश, काल सर्प दोष, व्यापार में रुकावट व नवग्रहों की पूजा आदि कराई जाती है। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. दैवज्ञ सच्चिदानंद वशिष्ठ जी से वास्तु, ज्योतिष, वैदिक अनुष्ठान, पूजा-पाठ, महामृत्युंजय पाठ, शतचंडी पाठ, बगलामुखी पाठ, भैरव अनुष्ठान आदि। राशि रत्न, रुद्राक्ष, कवच आदि हेतु संपर्क करें। हमारे संपर्क सूत्र हैं seven eight three double eight nine eight four two one. हमारी website है W W W dot Shree Vashishth dot com.